दोस्तों नमस्कार, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का हमारे इस चैनल में जिसका नाम है Dili Job. और जैसा कि आप सभी को पता है कि हमने lok adalat की जो अभी 9 मार्च को लगने वाली है lok adalat, जिसका token जनरेट होगा 5 मार्च, यानी कि आज अगर आप हमारी वीडियो देख रहे हैं तो 5 मार्च आज ही है। और आज जो token जनरेट होने वाला है 10 बजे, I hope so कुछ लोग वीडियो बाद में देखेंगे तो उन्हीं सभी के लिए ये वीडियो है जिन जिन लोगों ने अपना token जनरेट कर लिया है और जो लोग तैयार हैं कोर्ट में जाने के लिए। जैसा कि आप सभी को पता है कि दिल्ली में 5 से 6 कोर्ट हैं जिसमें आपको जाना होगा। जिस भी कोर्ट का आपका token निकला होगा, चाहे वो द्वारका कोर्ट हो, चाहे आपका वो साकेत कोर्ट हो, चाहे वो आपका कड़कड़डूमा कोर्ट हो, चाहे वो तीस हज़ारी कोर्ट हो, तो जिस भी कोर्ट का आपका token जनरेट हुआ है, आपका जो भी स्लॉट होगा, चाहे वो मॉर्निंग का होगा चाहे आफ्टरनून का होगा, तो आपको अपनी स्लॉट पर जाना है और अपने जो आपको रूम नंबर दिया गया होगा, कोर्ट कोर्ट का रूम नंबर दिया होगा, आपको उसी कोर्ट में विजिट करना है। और ध्यान रखिए, फ्रॉड लोगों से आपको बचना है। बहुत से लोग आपको वहाँ जाकर मिल जाते हैं। इसको मैं पहले से ही आप लोगों को बता देता हूँ कि आपको सबसे पहले तो ये ध्यान रखना है कि अगर आपका token जनरेट हो गया है, चाहे आपने किसी से करवाया हो, चाहे खुद से token जनरेट किया हो, आपको token की जो स्लिप है वो ले जानी है। और उसी के साथ साथ आपको अपना original RC, original driving licence, pollution, insurance और आधार कार्ड, ये सारी डिटेल आपको साथ में ले जानी है। वैसे तो कभी-कभी वहाँ मांगते नहीं हैं, लेकिन कभी-कभी मांग भी लेते हैं, तो आपको ये सारी डिटेल ओरिजिनल ले जानी है। और किसी का अगर ड्राइविंग लाइसेंस जब्त है या फिर किसी का ड्राइविंग लाइसेंस जमा है या फिर चालान के दौरान किसी की आरसी जमा है, तो उस कंडीशन में वो लोग उसकी फ़ोटोकॉपी ले जा सकते हैं ताकि वो बाद में प्रूफ के तौर पर जज के सामने दिखा सके। और दूसरी बात यह है कि फ्रॉड लोगों से आपको बच के रहना है। मोस्टली देखा जाता है, और हम पिछली बार भी जब कोर्ट में थे तो हमने वहाँ पर देखा था खुद ही कि जब भी कोई नया पर्सन lok adalat में अपना चालान को सेटल कराने के लिए जाता है तो उसको किसी भी तरीके का रजिस्ट्रेशन नहीं करना होता। सिर्फ उसका जो token होता है जो कि ऑनलाइन उसने निकाला है lok adalat के लिए, सिर्फ आपको वही token ले जाना है और ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स ले जाने हैं। जब आप lok adalat में जाते हैं अपना सेटलमेंट के लिए तो बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं वहाँ पर जो कि फ्रॉडगिरी करने के चक्कर में रहते हैं। आप लोगों से बोलेंगे कि आपने जो token लिया है उसका रजिस्ट्रेशन अंदर होगा, एंट्री होगी, उसका चार्ज लगेगा। तो आप सभी को बता दें, आप लोगों को इस तरीके के किसी भी फ्रॉड के चक्कर में नहीं आना है, किसी की बातों में नहीं आना है। सिंपल सी बात है, अगर आपके पास token है, आपके पास सारे डॉक्यूमेंट्स हैं, आपको अपना रूम नंबर पता है, तो आपको सीधे ही अपने रूम नंबर में जाना है और वहाँ पर जो भी नायबदार जो होते हैं, जो आवाज़ लगाते हैं आपका नंबर बुलाने के लिए, बस उन्हीं को अपनी डिटेल देनी है, उन्हीं को अपनी रिसीविंग देनी है और वही आपको आवाज़ दे करके बुलाएंगे। किसी भी तरीके का एक्स्ट्रा वहाँ पर कोई एक्सपेंस नहीं करना है, किसी तरह का कोई रजिस्ट्रेशन नहीं होता है। सिंपली आपको जाना है, अपना token की रिसीविंग उनको देनी है और वो जब भी आपका नंबर आएगा आपको आवाज़ लगा करके बुला लेंगे और आपको जज साहब के सामने पेश होना होगा। ठीक है, इतना सिंपल सा तरीका है। आपको किसी भी एडवोकेट को हायर करने की ज़रूरत नहीं है, किसी को भी एक रुपया देने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपके पास token खुद से जनरेट हो चुका है या फिर किसी के माध्यम से आपने token जनरेट करवाया है तो। तो बस ये वीडियो स्पेशल इसीलिए बनाई गई है क्योंकि बहुत सारी क्वेरी पहले आई थी कि सर हमसे रजिस्ट्रेशन के नाम पर वहाँ पे सौ रुपये ले लिए, पाँच सौ रुपये ले लिए, दो हज़ार ले लिए, दो सौ ले लिए। तो आप सभी को बता दें कि फ्रॉड बहुत सारे हो रहे हैं, आपको किसी के भी बातों में नहीं आना है, ना ही आपको कोई एडवोकेट हायर करना है। बस आपके पास जो token है आपको उस token को लेके आपके दिए गए रूम नंबर में जाना है और अपना चालान सेटल करवाना है। ठीक है दोस्तों, तो इसी तरीके की और भी डिटेल हमारे चैनल पर आपको मिलती रहेगी। फिलहाल आप सभी को बता दें कि मैंने वीडियो सिर्फ इसीलिए बनाई है क्योंकि ये फ्रॉड से आप लोग बच सके, क्योंकि जब आप पहली बार जाते हैं तो आपको पता नहीं होता और फिर बाद में ये बोलते हैं कि हम तो वहाँ पर ठग गए, हमारा रजिस्ट्रेशन के नाम पर वहाँ पर दो सौ रुपये ले लिए या पाँच सौ रुपये ले लिए। तो आपको इन बातों से बिल्कुल भी डरना नहीं है, आपको किसी भी तरीके का कोई पैसा नहीं देना है, सिर्फ आपको अपना token ले जाना है, अपने डॉक्यूमेंट्स ले जाने हैं और सीधे अपने रूम नंबर में जाना है। ठीक है दोस्तों, इसी तरीके की लेटेस्ट जानकारी के लिए हमारे चैनल पर बने रहिए। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ।